Yo what is up guys, welcome back to another video. तो गाइस कैसे हो आप लोग? गाइस मैंने पूछा है तो आप मुझे कमेंट में जाके जरूर बताना कि आप कैसे हो। तो गाइस अभी मैं आया हूँ अपने विलेज के साइड पे। एक्चुअली गाइस मैंने सोचा था कि मुझे आयरन फार्म बनाना है और आयरन फार्म छोटा मोटा नहीं बड़ा बनाएंगे। मुझे 20 विलेजर की नीड होती है आयरन फार्म बनाने के लिए। तो गाइस यहाँ पे तो पाँच छः इतने से तो काम बनने से रहा, तो मुझे उनका सबसे पहले ब्रीडिंग फार्म बनाना पड़ेगा जो कि यार बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो वही बनाने के लिए मैं यहाँ पे आ ही रहा था कि मुझे यहाँ पे दिख गया एक माइनशाफ्ट। चलो मैं दिखाता हूँ सबसे पहले। तो ये देखो गाइस यहाँ पे है माइनशाफ्ट। तो मैंने सोचा कि सबसे पहले इसे एक्सप्लोर करते हैं, फिर वो चीज़ बनाते हैं जो मैं बनाने वाला हूँ। एक्चुअली इसमें मैं अपने दोस्तों की हेल्प लेने वाला हूँ। तो सबसे पहले इस केव में आओ, काफी बड़ी है यार, मतलब इतनी लालच है ना गाइस, जैसी केव दिखी भाई हमने छोड़ दिया भाई, वो भाड़ में जाए आयरन फार्म, मैं तो केव के अंदर जाऊंगा। और यही सोच के मैं केव के अंदर आ ही रहा था कि मुझे यहाँ पे मिल गई माइनशाफ्ट। तो मतलब अगर कोई बोल रहा है कि भाई आओ मुझे एक्सप्लोर करो तो हम थोड़े ना छोड़ेंगे। और मैंने मेरे दोस्तों को कहा है कि तब तक तुम क्या करो, विलेजर के लिए रास्ता बनाओ आने के लिए, मैं तब तक इसको एक्सप्लोर करके आ ही जाता हूँ, क्योंकि यार मुझे तो अपने लिए डायमंड वगैरह ढूंढने पड़ेंगे ना। और ये किसकी आवाज़ है यार, ऐसे कौन चिल्लाता है? चलो कोई नहीं, मैं यहाँ पे रेल जो है इनको भी तोड़ लेता हूँ, क्योंकि रेल की मुझे ज़रूरत तो पड़ने वाली है। और मे बी एकदम लग्जरियस रेल बनाने वाले हम एक ट्रैक वगैरह, बट अभी नहीं, अभी तो सबसे पहले कलेक्ट करते हैं। और यहाँ पे बहुत सारे रेल है क्योंकि बड़ी माइन कार्ट है ये यहाँ पे माइन शाफ्ट। तो ये देखो सामने मेरे को चेस्ट दिख रही है, और ये ये कहाँ से आ गया? अरे भाई साहब यार ये ये तो किडनी में हार्ट अटैक दे देगा भाई। वैसे उस ज़ॉम्बी को तो मैं छोड़ूंगा नहीं, इधर भी साले, तेरी हिम्मत कैसी हुई यार। अगर अभी मैं नीचे गिर जाता तो मेरी डेथ पक्की थी गाइस, क्योंकि मेरे पास इतनी खतरनाक पिकैक्स है और पता नहीं मुझे वापस मिल भी पाती या नहीं। चलो कोई दिक्कत नहीं यार, मैं बच गया। और ये देखो ये चिरकुट लोग बहुत भरे पड़े होते हैं यार, मतलब ये बड़ी बड़ी के उसका यही सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, क्योंकि इतने बहुत ज़्यादा होते हैं। और यहाँ पे मुझे स्लाइम की आवाज़ भी आ रही है। और ये देखो आजा आजा भाई, तेरे को सबसे पहले ठिकाने लगाना पड़ेगा। और ये ये, ये क्या हो गया भाई मेरे एम को, मतलब यार मैं एम ही नहीं कर पा रहा हूँ, ये क्या चीज़ हो रही थी? शायद यार कुछ ग्लिच था मे बी। चलो कोई दिक्कत नहीं, मेरे को मेरी हेल्थ भी मेंटेन रखनी होगी। तो अब ओपन करके देख लेते हैं चेस्ट में क्या है एक्चुअली। ओ ग्लोबेरीज, इसका मतलब मैं अच्छा डेकोरेशन कर पाऊंगा। और यहाँ पे पावर रेल है और एक्टिवेटर रेल, ठीक है, यही तो मिलता है यार माइन कार्ट में, मतलब और तो कोई चीज़ होती नहीं है। और ये डायमंड, ये कोई नई बात तो नहीं है गाइस, डायमंड तो एक ही मिला यार, मतलब डायमंड तो मेरे पास ऑलरेडी है, आपने देखे होंगे। बस मेरे पास फॉर्चून ना होने की वजह से मैंने उसको जो है तोड़े नहीं अभी तक, रखे हुए हैं। चलो कोई नहीं यार, मैं बाद में तो तोड़ ही दूंगा। और ओ लैपिश यार, इसे तो मैं ढूंढ ही रहा था बट मिल नहीं रहा था, तो thank God मुझे यहाँ पे ही मिल गया। लगभग माइनस सिक्स पे मिला है, ठीक है यार, मतलब काम तो हो गया हमारा। एन्चेंट करने के लिए इसकी तो ज़रूरत होती है।
और आगे आओ। ओ काफ़ी बड़ी केव है और मे भी मुझे लगता है सामने स्पॉनर भी है और यहाँ पे स्लाइम भी मिल गए मुझे। रुको सबसे पहले उस चेस्ट को लूट के आते हैं। और यहाँ पे बहुत सारे मॉन्स्टर मुझे लगता है मेरे तरफ आ रहे। अरे भाई तू क्यों आ गया, रुक जाओ, इसको मारना पड़ेगा। और ये स्केलेटन कहाँ से आ गया? अरे मेरे को कहाँ से कहाँ से पड़ रही है मुझे खुद समझ नहीं आ रहा है। रुको रुको रुको, इसको इसको ठिकाने लगाना पड़ेगा। इतना डैमेज मेरे को कहाँ से मिल रहा है? ओ स्लाइम भी दे रहा है ना यार। इधर आप स्केलेटन साले, और ये तो अंदर आ ही नहीं पा रहा है। अरे रे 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 भाई इसके साथ तो गलत ही स्कैम हो गया गाइस। वैसे मच्छर लोग मेरा क्या ही बिगाड़ लेंगे यार। आजा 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 ज़ॉम्बी आजा, तेरे को ठिकाने लगाना पड़ेगा। वैसे यार मेरे को माइनक्राफ्ट में एक ही चीज़ से डर लगता है, ओनली ऑन वेदर गाइस। बहुत गंदी तरीके से मारता है भाई, उससे पंगे जब भी लेता हूँ ना मुझे डर लगता है भाई, क्योंकि वो बहुत खतरनाक होता है और मैं उसको ट्रैप करके नहीं मारता हूँ, डायरेक्टली फाइट लेता हूँ, तभी तो मजा आता है यार। ओके यहाँ पे एक Name tag भी मिल चुका है। आप बताना आपको सबसे ज़्यादा खतरनाक कौन सा मॉब लगता है माइनक्राफ्ट के अंदर। वैसे भी यार पेट तो कुछ है नहीं इसके अंदर, जस्ट मॉब ही भरे पड़े हुए। ओके यहाँ पे रेल भी काफ़ी ज़्यादा मिले जा रहे हैं यार। मैं पता नहीं इतने रेल मैं क्यों इकट्ठा कर रहा हूँ, मैं ऐसे इसे बना भी सकता हूँ। ओ सामने इतने सारे कॉब है भाई, इसका मतलब यहाँ पे मकड़ी का स्पॉनर है। और ये नॉर्मल मकड़ी का स्पॉनर तो नहीं है, बट यहाँ पे कोई स्पॉन भी तो नहीं हो रहा है ना, शायद लाइटनिंग की वजह से नहीं हो रहा है। और ये केव स्पाइडर होती है गाइस, जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक पॉइजन देती है, तो मैं इसके अंदर बिल्कुल नहीं जाऊंगा और ना ही वहाँ पे मुझे कुछ मिलेगा तो काय को जाऊंगा मैं। चलो छोड़ो, आ जाओ यहाँ पे। मैं सोच रहा हूँ आया हूँ तो क्यों ना नीचे चल के देख लूँ, मे बी डायमंड मिल जाए। इतनी लालच ठीक तो नहीं है बट यार अभी चलो कोई नहीं, देख ही लेता हूँ क्योंकि ये लालच होती है यार। ओके आ जाओ। और वो क्या चमक रहा है, कहीं लैपिस तो नहीं, लैपिस नहीं रेडस्टोन होगा मे बी, बट ये साथ में मूवमेंट भी तो कर रहा है। मे बी ये मकड़ी ही है गाइस, और ये शायद केव स्पाइडर भी हो सकती है। रुको आराम से नीचे चलते, क्यों बे बहुत डरा रही थी तू। तो गाइस इसे बोलते हैं किस्मत। मतलब यार मैं क्या सोच के नीचे आया था और क्या ही मिल गया, डायमंड मिल गया यार। अच्छा इस मकड़ी की आंखों ने जो है मुझे अट्रैक्ट करा। चलो ठीक है, बट ये तो यार मुझे डायरेक्टली और मिलेंगे। मैं इसे घर में आराम से सजा के रखूंगा, जब तक फॉर्च्यून नहीं मिलेगा मैं तोड़ने नहीं वाला हूँ। और ये कोई नई बात तो नहीं है कि आपको केव में डायमंड ना मिले, केव में इजीली डायमंड मिल ही जाते। चलो गाइस ऊपर चलना पड़ेगा क्योंकि यार मेरा जो मेन काम है ब्रीडिंग हॉल बनाना, वो सबसे मेन है। तो फटाफट से बाहर चलेंगे यहाँ से, और यहाँ से मैं जंप करूंगा, मे बी हो जाएंगी जंप। ओके सही है। तो इस केव का तो काम हो चुका है, अभी इस केव में कुछ होगा नहीं क्योंकि जो भी था मैंने लूट लिया। और भी डायमंड हो सकते हैं बट इतनी लालच नहीं करेंगे, जो मेन काम है उसके ऊपर फोकस करते हैं। तो फटाफट से बाहर चलते हैं। ओके तो इनसे मैंने बात तो कर ली है, उन्होंने कहा है कि सब काम रेडी हो चुका है, बस अभी विलेजर को ट्रांसफर करना है। तो करो भाई, क्या कर रहे हो इतने देर से? चलो कोई नहीं यार, कर ही देंगे। और ये ये काऊ बीच बीच में क्यों कर रही है यार? और इसका आउटफिट तो देखो यार कितना चमक रहा है यार, मेरे को तो कभी ऐसा आउटफिट नहीं मिला यार। इतनी नाइंसाफी क्यों करता है माइनक्राफ्ट पता नहीं यार। छोड़ो कोई नहीं यार, चलो इसको ट्रांसफर करो यार जल्दी जल्दी, इतना टाइम नहीं है अपने पास। तो ये शायद इसको पीछे से धक्का दे दे बस। ओके अरे यार क्या ही करते रहते हैं। अरे मुंडी इतनी मत हिला भाई, मुंडी टूट जाएंगी। हाँ पता है तू डेड पुल है, बट ओके सही है, पीछे से धक्का दे रहा है। ये देखो ये रूट है गाइज एक्चुअली। तो मैं बताता हूँ हमारा प्लान है क्या अभी। देखो यहाँ से हम दो विलेजर लेके जाने वाले हैं इस रूट थ्रू, और ये रूट में हमने बीच बीच में जो साइन बोर्ड लगाया है ना वो इसलिए लगाया है क्योंकि यार जो वाटर की लेवल होती है ना एक साइड में फ्लो करने की वो 8 तक होती है, उसके बाद वो लेवल स्ट्रेट हो जाती है। तो अगर हम उसको कंटिन्यूअस डालते तो गाइज वहाँ पे जो है एक साइड में फ्लो नहीं हो पाता, क्योंकि यार ये दोनों अचानक से टपके यार, ऐसा नहीं कि इन दोनों का आने का प्लान था, एक्चुअली मैं ही बना रहा था तो ये आ गए बोले कि हम हेल्प कर लेते, चलो ठीक है बोला कर दो। तो ये सब कर रहे हैं, मैं बस देख रहा हूँ अभी ये क्या ही कर सकते हैं। इन्होंने मे भी स्ट्रक्चर तो रेडी कर ही दिया है। और ये देखो ये रेल वही है जो कि मुझे माइन कार्ट से मिले, सब यहाँ पे रेल यूज कर रहा हूँ मैं अभी। ओके तो विलेजर को तो उतार तो दिया है, अरे जल्दी बिठाओ यार उसको, वो साला बाहर जाने की कोशिश कर रहा है। और ये देखो भाई क्या ही प्रो बंदे, भेज दी माइन कार्ट वहां पे वापस। लेके आओ यार जल्दी, नाइट हो रही है, वैसे भी ये मर जाएगा अगर ज़ॉम्बीज यहाँ पे आ गए तो। वैसे हम तीनों हैं तो इसकी रक्षा तो हम कर ही पाएंगे, बट जितने ज़्यादा प्लेयर होते हैं उतने ज़्यादा ज़ॉम्बीज यहाँ पे स्पॉन होते रहते हैं। ओके चलो कोई नहीं, इसने उसको बिठा तो दिया है, अब ये पहुंच जाएगा उसकी लोकेशन पे, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं, बस इसे उतारना है। बट अभी रुको, सबसे पहले डे कर लो। ओके मेरा बेड में भी उस साइड है, तो फटाफट से चलते यार क्योंकि जल्दी डे करना पड़ेगा। तो गुड नाइट गाइस, तो सो जाते हैं अभी। ओके गाइस तो डे हो चुका है और अभी शायद उस विलेजर को इन्होंने निकाल दिया होगा। अरे क्या झगड़े करते रहते हो यार तुम। ये फार्म कंप्लीट होने के बाद तुम्हारा पीवीपी का मैच रख देंगे यार, उसमें करना जितने करना है उतने। तो हमारा फार्म तो रेडी हो चुका है, बस बचा है तो उस विलेजर को नीचे ट्रांसफर करना और यहाँ पे एक बेड का प्लेटफॉर्म बनाना, क्योंकि माइनक्राफ्ट का लॉजिक है जब तक यहाँ पे बेड नहीं होगा तब तक ब्रीडिंग नहीं होगी। ठीक है चलो यहाँ पे विलेजर तो ट्रांसफर हो चुका है। अब देखो यहाँ पे ये दोनों ब्रीडिंग करेंगे, उसके लिए मुझे ऊपर से ड्रॉपर या फिर डिस्पेंसर लगाना पड़ेगा, जिससे क्या होगा फूड नीचे गिरेगा। बस मैं ये होप कर रहा हूँ कि ये ग्लासेस की वजह से प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि गाइस ये विलेजर कैसा है ये बाहर ही देखते रहेंगे, अगर इनको बाहर कोई एनिमल या फिर हम दिख गए ना तो ये जो काम है वो करेंगे नहीं। देखते हैं मे बी हम दूर रहेंगे तो ये मे बी काम करेंगे। ओके बस अभी ऊपर का काम बचा हुआ है, तो देखते हैं ऊपर का काम कहाँ तक आया है। ओके यहाँ पे तोड़ फोड़ तो चालू हो चुकी है। तो हमारा अगला वीडियो तो कंफर्म है आयरन फार्म का, बस ये विलेजर का जो फार्म है ये रेडी हो जाए। तो तुम लोग सुनो फटाफट से ये काम कंप्लीट करोगे तो मैं तुम्हें दूसरा काम दूंगा। तो देखो गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ कि एक्चुअली अभी होने क्या वाला है। देखो अभी यहाँ से जो है हमें बेबी विलेजर्स मिलेंगे और हमें उनको एक घर में शिफ्ट करना है, तो यहाँ पे हम एक एरिया बना देंगे। बट अभी ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो नीचे वाला एरिया है ना वहाँ पे मे बी 10-15 विलेजर तो आराम से आ जाएंगे बेबी विलेजर, और धीमे धीमे वो बड़े भी होंगे, तो मैं डायरेक्टली उनको आयरन फार्म में शिफ्ट कर सकता हूँ, तो ये काम तो आसान हो जाएगा। ओके अब इनको ब्रीडिंग फूड जो है मैं सोच रहा हूँ ब्रेड ही यूज़ करूंगा, क्योंकि यहाँ पे विलेज के अंदर हेबेले बहुत ज़्यादा है, तो बस उनका ही फूड यूज़ करना है, उनको ही ब्रीड करने के लिए, और हमारा काम निकाल लेना है। और यहाँ पे देखो लीवर का काम भी हो चुका है। अब बस मुझे क्या करना है, इसके अंदर आ, मेरे पास तो ब्रेड नहीं है, मुझे लेके आना पड़ेगा, तो विलेज से अभी फटाफट से लेके आता हूँ। तो ऑल राइट गाइस, तो अभी बस मुझे यहाँ पे बेड लगाना है क्योंकि इसके अंदर तो मैंने फूड ट्रांसफर कर दिया है। तो मैं विलेज से बेड तोड़ के लेके आया हूँ, तो यहाँ पे फटाफट से बेड लगा देता हूँ। मेरे पास टोटल सिक्स बेड है। मेनली आयरन फार्म की दिक्कत ये है गाइस कि मुझे बहुत ज़्यादा विलेज की जरूरत पड़ेगी, और जो आयरन फार्म बनाऊंगा ना गाइस वो इतना एफिशिएंट होगा यार, मतलब क्या है बोलो आपको, बस देखना वो वीडियो। और हमें उनको स्टॉप करने के लिए मैं यहाँ से बेल का यूज़ कर सकता हूँ, लिखने की क्या जरूरत थी भाई, हमें पता है। ओह देखो गाइस, फूड तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे गिर रहा है, और जैसे ही ये ड्रॉप होना स्टार्ट हुआ बस यहाँ पे उन्होंने रिप्रोड्यूस भी करना स्टार्ट कर दिया। यार इसको मुझे स्टॉप भी करना पड़ेगा वरना मेरा पूरा फूड खत्म हो जाएगा। ओके मैंने स्टॉप कर दिया है, बट स्टिल ये ब्रीड कर रहे हैं। ओके ये सेकंड टाइम इन्होंने ब्रीड कर दिया है। अब ये छोटे विलेजर को जो है हम अभी ट्रांसफर नहीं करेंगे क्योंकि यार इनको अगर ट्रांसफर कर दिए तो ये बहुत ज़्यादा मतलब इधर उधर भागते रहेंगे। तो ये देखो यहाँ पे दो विलेजर आके रुक चुके हैं, ये बाहर नहीं निकल पाएंगे क्योंकि ग्लासेस का पूरा कवर है। और यहाँ पे ओ थर्ड टाइम, मतलब यार मुझे बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है यार ये, और कुछ मुझे मेहनत भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसके अंदर मुझे फूड भरना है। तो अपने को पता है अपने पास एक फार्म है जो कि पोटैटो फार्म है, और पोटैटो से जो है ये जल्दी ब्रीडिंग करते हैं। ओए गधा प्रसाद तुम किधर घूम रहे हो? इसके ऊपर सैडल है गाइस, तो मुझे अभी घर की तरफ निकलना होगा क्योंकि मुझे पोटैटोज लेके आना है। तो चलो गाइस आज की वाली वीडियो में इतना ही गाइस। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना गाइस, और हाँ अपने वीडियो को शेयर जरूर करना है गाइस। सो मिलते हैं नेक्स्ट में guys, thank you for watching.